नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, अगर आज बात की जाए सेंसेक्स की और निफ्टी की, तो फोर डेज से आज को छोड़ के प्रीवियस फोर ट्रेडिंग सेशन में कंटिन्यूअसली नॉर्थवर्ड मूवमेंट यहाँ पे दिखाई दे रहा था, लेकिन आज के दिन जो है सेंसेक्स और निफ्टी दोनों के अंदर गिरावट देखने के लिए मिली है। Share market में आप जब तक रहेंगे ये अप डाउन अप डाउन की सिचुएशन जो है हमेशा चलती रहेगी। इस डे टू डे मूवमेंट के ऊपर ज़्यादा फोकस जो है हम लोगों को नहीं करना है। हम लोगों का जो क्लियर विज़न होना चाहिए वो होना चाहिए लॉन्ग टर्म का, और इससे भी ज़्यादा क्लियर जो चीज़ हमारे दिमाग में होनी चाहिए वो ये है कि पैसा हम लोगों को अर्न करना है, पैसा बनाना है, प्रॉफिट यहाँ से बनाना है। और उसके लिए हमें क्या करना होगा, अच्छे Stocks Buy करने होंगे जो हमारे कैपिटल को अप्रिशिएट करेंगे, नंबर वन। नंबर दो, ऐसे कंपनियां चूज़ करनी होंगी जो DIVIDEND भी दें, DIVIDEND से भी हमारी इनकम हो। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में तीन ऐसे ही आप लोगों को STOCKS बताने वाला हूं जिनके अंदर पोटेंशियल है आप लोगों को लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स देने का। लेकिन इन तीनों में से एक कंपनी है सुजलन। अब ये जो सुजलन कंपनी है दोस्तों, इसके जो है आ, हाल ही में क्वार्टर जो है रिजल्ट्स आए हैं, बहुत ज़बरदस्त वहाँ पे प्रॉफिट देखने के लिए मिला है। इसके जो है फाइनेंशियल आंकड़ों के ऊपर भी हम लोग बात करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल के ऊपर अगर आप लोग दोस्तों नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पे हम एक एक करके सारे STOCKS के बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। यहाँ पे सबसे पहली जो कंपनी है, इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है मात्र चार सौ उनचास करोड़ रुपए का, यानी कि ये एक जो है छोटी कंपनी है, 500 करोड़ रुपए से कम का इसका जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इवन आप इसको एक माइक्रो कैप कंपनी भी कह सकते हैं। अभी इसका Share मात्र दो सौ दो रुपये में मिल रहा है। DIVIDEND अगर कंपनी की देखी जाए तो zero point two five percentage की है, R O C E fifty one percentage, return on equity forty two percentage से ज़्यादा का है। तो कंपनी के जो आंकड़े हैं बहुत ही धमाकेदार हैं। Return on equity, return on capital employed. Profit growth के बारे में अगर बात की जाए तो एक सौ बाईस प्रतिशत की प्रॉफिट ग्रोथ है और सेल्स ग्रोथ 73 परसेंटेज की है। इंडस्ट्री का पी ट्वेंटी फोर का और इस Share का दस का है, तो अपनी इंडस्ट्री से भी बहुत सस्ते वैल्यूएशन पे ये कंपनी मिल रही है। मैं कहता हूँ इस तरह के STOCKS को ज़रूर आप लोगों को लंबे टाइम के लिए अपने Share मतलब अपने जो है किसमें अपने पास रखना चाहिए, क्योंकि ये कंपनी आप लोगों के लिए पैसा जो है अच्छा खासा बना सकती हैं। केपी एनर्जी लिमिटेड कंपनी का नाम है। विंड एनर्जी इंडस्ट्री के अंदर ये काम करती है, यानी कि ग्रीन एनर्जी के अंदर ये कंपनी जो है काम कर रही है। क्या काम कर रही है ये थोड़ा सा देख लेते हैं। जो विंड फार्म है उनका डेवलपमेंट करना, साथ ही साथ जो कंसेप्चुलाइजेशन है, कमीशनिंग है प्रोजेक्ट का विंड इंडस्ट्री के लिए, वो ये कंपनी जो है करती है। मेनली ये कंपनी काम करती है गुजरात के अंदर। तो कंपनी का बिजनेस अभी ये ग्रीन एनर्जी के फील्ड में क्लियरली मेंशन है। अब हमें फोकस करना है, हमें पता लग गया कि बिज़नेस क्या है कंपनी का। तो भैया बिज़नेस ही जानना ज़रूरी नहीं है, कंपनी अपने सेक्टर में अच्छा काम कर रही है या नहीं कर रही है, ये कहाँ से आप लोगों को पता लगेगा? उसकी अर्निंग से पता लगेगा। जी हाँ दोस्तों, तो आप अर्निंग यहाँ पे हम शेयर की देखते हैं तो रेवेन्यू जो है 442 करोड़ रुपए का कंपनी ने जनरेट किया है और 45 करोड़ रुपीस का यहाँ पे कंपनी के अंदर प्रॉफिट बना है 2023 में। हर साल कंपनी के आंकड़े जो हैं इंक्रीज़ हुए हैं। केपी एनर्जी लिमिटेड कंपनी का नाम है, 202 रुपये का शेयर। अगर कंपनी ने पिछले 5-6 सालों में हम लोग इसके रिटर्न्स देखें तो एक हज़ार सात सौ उनपचास प्रतिशत के रिटर्न्स भी दिए हैं। अगेन मैं कहूँगा एक Multibagger ये शेयर है और इस तरह के शेयर्स अगर आपके डीमैट अकाउंट में हैं तो आप लोगों के पैसे ज़रूर बनेंगे। अगर ये शेयर गिरावट में आप लोगों को सस्ते मिलते हैं तो और ज़्यादा बाइंग वहाँ पे करनी चाहिए। ये तो रहा पहला शेयर। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे दूसरी कंपनी के बारे में दोस्तों हम लोग बताना चाहेंगे आप लोगों को। ये जो दूसरी कंपनी है इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन भी बहुत कम है, 539 करोड़ रुपीस का, यानी कि अगेन ये भी एक छोटी कंपनी है। DIVIDEND यील्ड के बारे में अगर बात करें यहाँ पे तो 0.54 परसेंटेज की DIVIDEND यील्ड है कंपनी की, यानी कि DIVIDEND भी कंपनी जो है अपने शेयर होल्डर को देती है। बात करते हैं आर ओ सी की, तो आर ओ सी है बारह प्रतिशत, रिटर्न ऑन इक्विटी लगभग साढ़े नौ प्रतिशत के आसपास का, प्रॉफिट ग्रोथ 65 परसेंटेज की है और सेल्स ग्रोथ जो है 29 परसेंटेज से ज़्यादा की है। बात करते हैं इंडस्ट्री के पीई की, तो 31 का है और इंडस्ट्री का स्टॉक का जो पी है 14 का है। तो अपनी इंडस्ट्री से चीप वैल्यूएशन पे ये शेयर मिल रहा है, लेकिन अभी अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है तीन सौ सैंतीस रुपये के करीब। थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन का इंतज़ार किया जा सकता है। अगर इसका टेक्निकल चार्ट आप लोग देखते हैं तो 280 290 रुपये के करीब ये शेयर अगर आता है तो वहाँ पे एक अच्छी खासी बाइंग जोन है लंबे टाइम के लिए। अब कंपनी करती क्या है और कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम है सलजेर इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, सलजेर इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जो है ये कंपनी करती है इलेक्ट्रिकल सॉल्यूशंस देती है, जैसे कि स्विच गियर है, वायर्स हैं, केबल्स हैं या इन एनर्जी मैनेजमेंट बिजनेस है। इस फील्ड में कंपनी जो है काम कर रही है। साथ ही साथ जो है रोटरी स्विचेस हैं, वायर डक्ट्स हैं, इंडिया के अंदर ये भी कंपनी काम करती है। इसका अगर आप लोग रेवेन्यू देखेंगे कि इंडिया के अंदर से कितना कमा रही है, बाहर से कितना कमा रही है, तो इंडिया के अंदर कंपनी की जो अर्निंग है लगभग नब्बे प्रतिशत रेवेन्यू इंडिया से, टेन परसेंटेज जो है एक्सपोर्ट से आता है। टोटल रेवेन्यू मिक्स अगर देखा जाए इसका प्रोडक्ट वाइज तो industrial switch gear 41 percentage, wires wires and cables जो है 53 परसेंटेज और प्रोडक्ट डिवीज़न जो है 6 परसेंटेज जो कि बिल्डिंग प्रोडक्ट डिवीज़न है। तो अलग अलग कैटेगरीज़ के अंदर इसके रेवेन्यू आ रहे हैं, केवल इंडिया पे डिपेंडेंट नहीं है कंपनी, एक्सपोर्ट भी करती है। तो कंपनी जो है अच्छी कंपनी है, छोटी कंपनी, स्मॉल कैप कंपनी, सस्ता शेयर मैं कहूँगा। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ तीन सालों का इक्कीस प्रतिशत और तीन सालों का कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ ग्यारह प्रतिशत से ज़्यादा का है। अब फाइनेंशियल ट्रेंड देख लेते हैं हम लोग दोस्तों यहाँ पे कंपनी का। तो एक हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा का कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया और 40 करोड़ रुपीज़ के आसपास का कंपनी ने जो है यहाँ पे दोस्तों प्रॉफिट जनरेट किया है 2023 में। तो कंपनी के आंकड़े जितने भी हमने स्टडी किए हैं काफ़ी अच्छे हैं। सलजेर इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, अगर बात की जाए पिछले चार, तीन से चार सालों की 2020 से कोरोना से, तो 424 प्रतिशत के रिटर्न्स भी ये छोटी सी कंपनी जनरेट कर चुकी है। तो ये ऐसी कंपनियां दोस्तों जहाँ पे छोटा अमाउंट लेके आगे के लिए रिस्क लिया जा सकता है, लेकिन रिस्क लेना न लेना आप लोगों के ऊपर है। अब बात करते हैं दोस्तों Suzlon के बारे में, लेकिन उसके बारे में बात करने से पहले एक चीज़ कहूँगा, डिस्क्रिप्शन में जो है दोस्तों यहाँ पे UPSTOX, Zerodha और Angel One, इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों के तीनों इंडिया के जो हैं दोस्तों टॉप ब्रोकर हैं। इन तीनों के लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और एंजॉय कीजिए इन तीनों की सर्विसेज। तो सबसे पहले देख लेते हैं Suzlon Energy करती क्या है भैया। मार्केट लीडर है विंड एनर्जी के फील्ड में इंडिया के अंदर। जी हाँ, तो काम क्या है इनका भैया, टरबाइन जो होती हैं विंड टरबाइन जनरेटर्स, उनकी मैन्युफैक्चरिंग करना मेनली कंपनी का काम है। इंटरनेशनल फुटप्रिंट्स है, केवल इंडिया के अंदर ही काम नहीं करती, इंडिया के बाहर भी काम करती है। आज से लगभग आठ दस साल पहले Suzlon Energy का नाम चलता था, बहुत बड़ी ये कंपनी थी, अभी भी बिजनेस कर रही है लेकिन उतनी प्रॉफिटेबिलिटी रह नहीं गई है। ट्रांसफॉर्मर्स मैन्युफैक्चर कर रही है, जनरेटर्स कर रही है, टावर्स को ये जो है करती है, रोटर ब्लेड एंड पैनल्स की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी करती है। अगर इसका रेवेन्यू देखें कि कहाँ से कितना रेवेन्यू आता है, तो विंड टर्बाइन एंड जनरेटर से 65 परसेंटेज, फाउंड्री एंड फोर्जिंग से 7 परसेंटेज, ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस से 27 परसेंटेज। अगर अदर बात करें तो 1 परसेंट रेवेन्यू आता है। तो कंपनी अच्छी है, इसके आंकड़े मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, उसके बाद बताऊँगा कि क्या इसके अंदर अभी बाइंग तुरंत करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो यहाँ पे देखा जाए दोस्तों तो Suzlon Energy ने जो है बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे रिज़ल्ट अपने दिए हैं। पिछले साल सेम क्वार्टर में जो कि 31 मार्च 2022 तक था, 205 करोड़ रुपए का इसको नेट लॉस हुआ था। लेकिन इस साल यानी कि 2023 में सेम क्वार्टर में 319 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कंपनी को हुआ। तो ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन अचानक से इसका प्रॉफिट बढ़ा है, उसको देखते हुए अगर, अगर अचानक से आप Suzlon Energy में Investment करते हैं तो मुझे लगता है कि वो एक बेवकूफ़ी होगी। अभी थोड़ा सा आप लोगों को वेट करना चाहिए, एटलीस्ट वन और टू क्वार्टर और देखने चाहिए कि कैसा कंपनी काम कर रही है, उसी के बाद यहाँ पे Investment का डिसीजन लेना चाहिए। जल्दबाजी में कोई भी, अ, Share market के अंदर डिसीजन नहीं लेना चाहिए, अदरवाइज़ कंपनी जो है फिर से अपने जो है प्रॉफिटेबिलिटी के पाथ पे आती हुई दिखाई दे रही है। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।